कुश्ती संघ यानी डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष Brij Bhushan Singh पर FIR दर्ज हुए तेरह दिन बीत चुके हैं। नाबालिग समेत सात महिला रेसलर्स ने उनके खिलाफ यौन शोषण के मामले में केस दर्ज कराया है। इसमें पॉस्को जैसी गंभीर धाराएं भी शामिल हैं, जिसमें आरोपी को फौरन गिरफ्तार करने के नियम होते हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि इतनी गंभीर धाराओं के बावजूद अब तक Brij Bhushan Singh गिरफ्तार क्यों नहीं हुए हैं, जबकि किसी आम आदमी पर अगर ऐसी गंभीर धाराओं में FIR दर्ज होती है तो पुलिस उसे तुरंत गिरफ्तार कर लेती है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शुभम गुप्ता। आप देखना शुरू कर चुके हैं Janhit Times. आज के इस कार्यक्रम में हम जानेंगे Brij Bhushan Singh को आखिर Delhi Police गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही है। इसके पीछे जो भी वजह बताई जा रही है वो कितनी सही है, उससे पहले हमें यह समझना होगा कि Brij Bhushan Singh के खिलाफ जो केस दर्ज हुए हैं उसमें गिरफ्तारी के आखिर क्या नियम हैं। तो आपको बता दें कि ब्रिजभूषण शरण, शरण सिंह के खिलाफ Pocso एक्ट और सेक्सुअल हरासमेंट जैसे केस दर्ज हुए हैं। नाबालिग से होने वाले सेक्सुअल हरासमेंट को रोकने के लिए Pocso एक्ट कानून बना है। ये कानून काफ़ी सख्त है। इस केस में आरोपी को पुलिस बेल नहीं दे सकती है। पुलिस सबसे पहले आरोपी को गिरफ्तार करती है और उसके बाद जांच को आगे बढ़ाती है। लेकिन ब्रिजभूषण के मामले में सीन उल्टा हो रहा है। यहाँ पर FIR दर्ज हुए तेरह दिन बीत चुके हैं और अभी भी इस मामले की जांच चल रही है। अब सवाल यह है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। इसे इस पूरे मामले में हमने हाई कोर्ट की वकील नेहा रस्तोगी से बातचीत की। जब हमने उनसे पूछा कि तेरह दिन बीत चुके हैं, Brij Bhushan Singh अभी तक गिरफ्तार क्यों नहीं हुए हैं, तो सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
जी देखिए, इनिशियली हम लोग आपको, आप जो बोल रहे हैं FIR दर्ज होने के बाद तुरंत क्यों गिरफ्तारी की जाती है, वो जो आम जनता होता है उन केस में एप्लीकेबल होता है। जो ब्रिजभूषण जी है वो ऑलरेडी एमपी है, तो उनके एब्सकॉन्ड होने के चांसेस कम है। तो ये मैटर ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन में है, इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, जो भी इन्वेस्टिगेशन में निकलता है अगर वो अक्यूज है एक्चुअली तो फिर उनको अरेस्ट किया जाएगा। तो ये एंगल अरेस्टिंग जो होता है, इमीडिएट जो अरेस्टिंग होता है, that is basically for कि आप कोई एब्सकॉन्ड ना कर जाए, कोई इन्वेस्टिगेशन से भाग ना जाए, इस वजह से वो किया जाता है। तो एक बार जब मैटर प्रूफ हो जाएगा, जो इन्वेस्टिगेशन में जो भी निकल कर आता है उसके अकॉर्डिंगली उनको अरेस्ट किया जाएगा अगर जरूरत पड़ेगा तो। नहीं शुभम जी, इसमें ये कहना चाहूंगी, जो पॉस्को वाला है उसकी FIR की कॉपी मैंने देखी नहीं है। अगर पॉस्को की होती, सेक्शन टेन होता तो इमीडिएट बच्चों के साथ के साथ हो जाता है अरेस्ट, बट अभी तक अरेस्ट नहीं हुआ तो I am not sure कि पॉस्को वाला लगा है कि नहीं लगा है। ठीक है, तो इसके लिए हम FIR की कॉपी जब तक, और पॉस्को की FIR की कॉपी ऐसे आपको नॉर्मली तौर से नहीं मिलता है, राइट? तो इसलिए जब तक वो हमारे पास नहीं होगा, विदाउट पॉस्को के अलावा बाकी जो बाकी तीन सेक्शंस लगे उसमें इमीडिएट अरेस्टिंग का कोई भी ऐसा नहीं है चार्जेस। उसमें आप इन्वेस्टिगेशन करते हो, इन्वेस्टिगेशन में अगर आप मिलते हो कि आपके अगेंस्ट में है evidence, then only you can get the arrest.
जैसा कि आप जानते हैं कि Brij Bhushan के खिलाफ दो FIR दर्ज हैं। एक FIR में जो धाराएं लगाई गई हैं वो है आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन डी। इसके साथ ही जो दूसरी FIR जो दर्ज की गई है उसमें Pocso एक्ट की धारा 10 के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। जब इन धाराओं के प्रावधान के बारे में हमने नेहा से पूछा तो सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
जितने भी धाराएं लगी, पहले आईपीसी के अंदर 354 A, 354 B, sorry D and 354 and साथ में Pocso एक्ट के अंदर सेक्शन 10 लगा हुआ है। तो ये जितने भी सेक्शन है इसके अंदर पनिशमेंट आपके विद इन अंडर 7 ईयर है, बेसिकली 5 ईयर से अगर मे बी मजिस्ट्रेट को लगे तो एक्सटेंड होकर ये 7 ईयर हो सकता है। तो इसमें एज सच इनिशियली आपको इमीडिएट अरेस्ट की जरूरत नहीं है। इसमें क्या होता है, FIR दर्ज होने के बाद वहां पर आपको जो एक्यूज होता है उसको बुलाता है मजिस्ट्रेट, अपना वो स्टेटमेंट देता है और साथ में जो विक्टिम होती है वो अपना स्टेटमेंट दर्ज कराती है। उसके बाद पूरा प्रोसीजर से अपना इन्वेस्टिगेशन होता है। अगर बाद में वो कल्प्रेट दिखेंगे तो ऑफकोर्स उनको अरेस्ट किया जाएगा इस मामले में।
मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से समझ आ गया होगा कि FIR के तेरह दिन बीत जाने के बाद भी आखिर Brij Bhushan Singh गिरफ्तार क्यों नहीं हुए हैं। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Janhit Times. जय हिंद।